सबसे पहले गनेजी को नमन बिंदू फूट फैक्टरी में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे ये रंगदार लड़ू तो ये देखने में बहुती मज़दार लगते हैं और स्वाद तो इनका उम्दा होता है बुंदी के लड़ू जहां बगवान को परसाद में चड़ते हैं वहीं खुशी के मौके पर भी खुब बंटे जाते हैं तो चलो देखते हैं बनाने का तरीका ये हमने वेशन लिया इसको चान लिया है और ये हमने धाई कप वेशन लिया है ग्राम के हिसाब से ये 350 ग्राम है और अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे घोलेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिलते जाएंगे और एक बार जादा पानी नहीं डालेंगे एक तो वेशन में गाठे बढ़ जाएगी अगर हम ज़्यादा पानी का यूज करेंगे दूसरा घोल ज़्यादा पतला हो जाएगा वेसन भी हलका मोटा होना चाहिए अब जाएगी इसमें सुझी क्या है ना सुझी मिलाने से बुंदी जो अच्छी तरह चाशनी को सोख लेती है और लड़ू भी शांदार बनेंगे हमारे ये वेसन का घोल हमारा हो चुका है और सुझी हमने 50 ग्राम ली है इसको भी अच्छे से मिक्स करते हुए पतला घोल बनाएंगे बस इतना पतला घोल होना चाहिए कि छलनी से असानी से जढ़ जाए घोल हमारा तयार है अब इसे हम 15 मिन्ट के लिए ऐसे ही रख देंगे और 15 मिन्ट हो गए है अब हम क्या करेंगे वेसन के घोल को बाउल में शिफ्ट करेंगे ये हमने दो बाउल ले लिए है इन में हम थोड़ा थोड़ा वेसन का घोल हमने डाल दिया है और अब इसमें जाएगा ग्रीन फूड कलर और इसे मिक्स कर देंगे और रेड फूड कलर इसको भी हमने अच्छे से मिला देना है अब हम बनाएंगे चाशनी और उसके लिए अब जाएगी चीनी, पोने दो कप, वोटर एक कप, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, आप चाहे तो इसमें केवडा वाटर या गुलाव वाटर भी डाल सकते हैं, पर हम इसमें डाल देंगे लाइची फ्लेवर के लिए, और इसको मंदी मंदी गयास पर पकने के लिए छोड़ देंगे, अब ये कड़ाई में हमने शुद गी को पका लिया है, और इस पे आप हम देख ट्राई करेंगे, एक बंदी डाल कर, ये देखो नीचे से उपर की और आ गई है, इसके मतलब गी हमारा तयार है, अब इसमें हम इसको में ये जहर ले लिया है, बड़े बड़े छेद वाली, इस तरह से हमने धार बना कर फेला फेला कर बूंदिया निकालनी है, तक कि चारो तरफ बूंदी बरबर गिरे, और इनको निकालने के लिए हमने दो चल्नियों का यूज किया है, एम परशाद के लिए बंदी बना रहे हैं, तो हम ये शुद्गी में बना रहे हैं, आप चाहे तो इसे ओईल में भी बना सकते हैं, और ओईल हमने इतना लेना है, जो हमारा कऻई बर्तन जो भी है, वो अदग हो, ओईल आदग हो, योगि बुंदी तलने के लिए ओईल हम등ब पीद्याय ज़ये, और ये जर्ड की साइता से हमने बुंदी निकाल लिया है, देखिए हमारे घरों में अलवाईयों जितना समान तो होता नहीं है, हमने एक चाई वाली छलनी ले ली है, उससे हम बुंदी को निकालते जाएंगे, और एक बड़ी छलनी से में डालते जाएंगे, ताकि इसका सार निकल जाएंगे, चैशन हमारी तयार है, गाड़ी हो गई हलकी हलकी, और देखने में भी लग रहा है कि चिपचिपी है, अब इसमें हम जो पीली बुंदियां उतारी है, उससे डाल देंगे, जर को हम साफ करेंगे, और अब हम उतारेंगे इस पे रेड कलर की बुंदे, ज हम चाशनी में बिगो कर रख लेंगे, गी भी हमारा बिल्कुल भी नहीं है, प्लेट पर निकल चुका है सारा, और इसे हम ढ़के रख देंगे, ताकि बुंदी राम से चाशनी को सोख ले, और अब हम एड़ करेंगे खर्बुज्य की गिरी, इसका भी टेस्ट बहुत ही अ लड़ों में और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, और अब इसमें जाएगी रेड कलर की बुंदी, और अब हम डाल देंगे इसमें ग्रीन कलर की बुंदी, इन सब को हम मिक्स करेंगे, और दस पिनट के लिए ढख कर रख देंगे, और फिर हम बनाएंगे इसके लड़ों लड़ू बनाना शुरू करते हैं, बुंदी में हलकी सी चाशनी है, इसलिए हम अब इसको ठीक करने के लिए क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी बूरा, और उसके डालने से क्या होगा, कि जो बूरा है वो चाशनी को सोक लेगा, और फिर हम बनाएंगे लड़ू देखो हम गर में लड़ू बनाते हैं, हम इतने प्रफैक्ट तो होते नहीं हैं, हमारे से ये छुट छुटी गलतियां हो जाती हैं, तो उनको हम ठीक करने के लिए इसमें डालेंगे बूरा, और फिर हम बनाएंगे लड़ू, देखते हैं, लड़ू गैसे तयार होते हैं, ये देखें, बहुत ही अच्छा लड़ू बनकर तयार हो गया है, और आप भी ऐसे ही घर पे लड़ू बनाएं, बगवान का भोगल गाएं, और सब को खिलाएं, अगर आपको ये रैस्पी अच्छी लगी हो, तो आप लाइक करना, शेर करना, हमने इसको चांदी के बरक से सजा दिया है, अब ये लड़ू हमारे भोगल लगाने के लिए तयार है, थेंक्यू सो मच, टेक यार, आप सभी को मेरा राम राम,